आज मैं आपको बताऊंगी healthy and tasty complete diet plan 10 साल से छोटे बच्चों के लिए सबसे ज़्यादा concern मदर्स को रहता है बच्चों की diet का क्या खिलाएं, क्या न खिलाएं और ऐसा क्या खिलाएं जिससे उनकी health improve हो क्योंकि friends यही age होती है जब बच्चों का foundation तयार होता है अगर हम अपने बच्चों को सही diet plan नहीं देते तो definitely बच्चों का पूरा future खराब हो सकता है friends complete जानकारी के लिए वीडियो लास सक जरूर देखिएगा पर इससे पहले मेरे चैनल को जरू सबस्क्राइब करें और इस bell icon को क्लिक करें जिससे आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देख पाएं parents को बस इन बातों का ध्यान रखना चाहिए कि बच्चों को iron दिन में 16 mg मिलना चाहिए calcium 500 से 600 mg तक required होता है calories 1200 तक के calories होनी चाहिए but calories बच्चे की lifestyle के according required होती है और इसके लावा 25 gram तक protein उन्हें देना चाहिए 20 gram तक के fat required है ये तो हमने बताया nutritional value के बारे में friends आपको अपने बच्चों की हमेशा ही ये common test करवाते रहना चाहिए vitamin D, hemoglobin, vitamin B12, diabetes अगर family की history में diabetes है तो definitely diabetes की भी test करवाएं आज की date में childhood obesity US के बाद इंडिया में बहुत जाता ही common हो गई है क्योंकि आज कल की lifestyle ऐसी है कि हम लोग की ज़्यादा physical activities नहीं होती है तो इसलिए BMI test बच्चे का जरूर करवाना चाहिए वैसे तो आप जानते होंगे पानी हम लोगों के लिए कितना ही important है यह हमारी body से waste निकालता है और body temperature को maintain करता है पर कितना पानी पीना चाहिए बच्चों को एक दिन में आए ये जानते हैं बच्चों को दिन भर में 1.5 से 2 लिटर पानी दें आईए अब मैं आपको बताती हूँ complete diet plan early morning से लेके डिनर तक के क्या दें बच्चों को early morning में जब वो school के लिए जा रहे हों तो chia seeds दे सकते हैं chia seeds omega fats का एक rich source है chia seeds को आप पानी में dissolve करके दे सकते हैं या फिर आप lemon water दे या coconut water दे सकते हैं अगर आप non wage लेते हैं तो 2 eggs खिला कर भेज सकते हैं अपने बच्चों को क्योंकि eggs में protein होता है जो vegetarian food में नहीं पाया जाता mothers daily सोचती हैं कि आज टिफिन में बच्चे को क्या दें जो tasty and healthy भी हो तो चलिए मैं आपको बताती हूँ टिफिन बोक्स में आप क्या क्या दे सकती हैं पोहा दे सकते हैं आप चोले की लड़ू दे या गोड़ चिकी आती है वो दे सकते हैं पीनट चिकी दे सकते हैं आप बच्चों के लिए मल्टी ग्रिन आटा तयार करके जरूर रखें जिसमें आप किनुवा का आटा ज्वार का आटा पूड़ा सा रागी का आटा ओट्स और बिल्कुल नाम मात्र के लिए वीड का आटा लें ये सभी आटे की कॉम्बिनेशन बच्चों को प्रोटीन प्रोटीन करेंगे इसमें वाइटमिन्स, मिनरल्स तो है ही लेकिन सबसे ज़्यादा जो रिक्वाइड है ग्रोइंग चिल्रन के लिए वो है प्रोटीन इस मल्टी ग्रिन आटे को गूद कर आप स्टफट पराटे बनाकर दे सकती हैं इडली बनाकर दे सकते हैं आप उन्हें मूंग दाल का चिल्ला आप उनको सैली या फ्रूट दे दीजिए जिसका कलर रेंबो कलर हो जितना ज्यादा रेंबो कलर होगा बच्चों को मिलेगा जो कि आईस के लिए बहुत ही अच्छा होता है अब फ्रूट या सैलीड के एक घंटे बाद लंच में आप उनको मल्टी ग्रेन रोटी दे सकते मिज्ष की और बच्चों को आप चासे हैं रागी आते सब्जे को इस पाँगा है अब इवनिंग में आप उन्हें सोया मिल्क, अमरेंथ लट्डू, ये बच्चों के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं, अमरेंथ प्रोटीन रिच है, अब बात करें लेट इवनिंग की, तो लेट इवनिंग में आप उन्हें चिकन सूप दे सकते हैं, पर अगर आप आइस क्रिम दे सकते हैं, अल्मुस्स सभी बच्चों को आइस क्रिम खाना बहुत पसंद होता है, तो डिनर की कैलरीज हम आइस क्रिम से ही पूरी कर सकते हैं, फ्रूट प्लेट दे सकते हैं, या फिर स्मूथीज दे उन्हें, पट ये जो डाइट प्लैन मैंने आपको बता लाइव करें और अपने फ्रेंड्स के साथ इसे जरूर शेयर करें, बाई फ्रेंड्स